नमस्कार मित्रों, PHARMA LOK के इस मंच पर सभी दर्शकों का वंदन, स्वागत है, अभिनंदन है। PHARMA LOK हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे 2022 को सेलिब्रेट कर रहा है। तो सर्वप्रथम सभी दर्शकों को वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे की हार्दिक शुभकामनाएं, वंदन, अभिनंदन। PHARMA LOK हमेशा से ही फार्मेसी जगत और फार्मेसी शिक्षा जगत में जो भी नया करने हो रहा है उसके करने के लिए प्रेरित करता रहा है। उसी क्रम में आज PHARMA LOK ने विश्व फार्मा दिवस के ऊपर लेक्चरशिप की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि सुबह 9 बजे से जारी है। इसे तीसरा लेक्चर हमारा स्टार्ट होने वाला है आदरणीय Narendra Ahuja Sir जी की उपस्थिति में। तो मैं गुजारिश करूंगा सर से कि आप हमारे इस मंच पर आए। आपका बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन। Shri Narendra Ahuja sir ji, Ex Drug Controller Haryana. जैसा कि हम जानते हैं कि आज विश्व फार्मेसी दिवस है और हमारे जो आदरणीय गुरुजन हमारे सामने विद्यमान हैं, उनके सामने हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि वो साक्षात ही सारा कुछ बताने का अपने आप बताते हैं कि क्या है फार्मेसी। हम लोग तो कुछ भी नहीं है जो उनके सामने, उनका नाम ही काफ़ी है। लेकिन एक मैं कहना चाहूँगा, जैसा कि सर आप लोगों को जिस टॉपिक पर बोलना चाह रहे हैं वो इसी संबंध गुरु और शिष्य, जो कि हमारे भारतीय परंपरा के अनुसार बड़ी अचूक परंपरा रही है गुरु और शिष्य की। तो हमारा टॉपिक यही है, need of Guru Shishya tradition in current education system. तो मैं इसी बात पर बात कहूँगा कि माता पिता के बिना मति नहीं और गुरु के बिना गति नहीं।
गति नहीं।
तो इसी प्रकार आज बहुत ज़रूरी है इस युग में, जहाँ पर हम ये भूल चुके हैं कि हमारा गुरु शिष्य परंपरा बरकरार रहना चाहिए, जिससे हम बहुत सारे अनुभवों को, संस्कारों को, पढ़ाई के साथ साथ ये भी जीवित रहना बहुत ज़रूरी है। आज संस्कृति जीवित है तो हम जीवित हैं। तो विश्व फार्मेसी दिवस जो हम एक फार्मासिस्ट के रूप में प्राउड कर रहे हैं, उसको मना रहे हैं। और आदरणीय Narendra Ahuja Sir जी से मैं गुजारिश करूंगा कि इस टॉपिक पर आप अपना मार्गदर्शन करें, जिससे हमारे छात्रों का, प्रोफेशंस का, सभी का हित हो। नमस्कार सर।
नमस्कार, धन्यवाद <clears throat> सभी फार्मासिस्ट बंधुओं को विश्व फार्मासिस्ट दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई। और परमपिता परमेश्वर से एक प्रार्थना कि जितनी भी दुखी, जितने भी रोगग्रस्त जनता है, लोग हैं, उनके इलाज के लिए, ट्रीटमेंट के लिए यदि कोई हथियार देने में सक्षम है तो वह केवल और केवल एक फार्मासिस्ट है। कोरोना के उस काल में जब पूरी की पूरी दुनिया डरी हुई थी, घबराई हुई थी, भय और आशंका से ग्रसित थी, उस समय भी हम सभी फार्मासिस्ट्स ने ही मिलकर के इस कोरोना महामारी से लड़ने के लिए अलग-अलग प्रकार की दवाइयां, रोकथाम के लिए उस समय जो भी आवश्यक पड़ता था, एक बहुत बड़ी मात्रा के अंदर जैसी विश्व की आवश्यकता थी उसका निर्माण किया। और साथ ही साथ मैं तो उस देश का वासी हूं जिस देश में ऋषि दधीची ने अपनी हड्डियों का दान एक राक्षस के वध के लिए स्वयं का जीवन आहूत करते हुए कर दिया। मैं एक बात यहाँ कह दूं कि इसी देश के फार्मासिस्ट साथियों ने मिल करके इस कोरोना महामारी के निदान के लिए बनने वाली वैक्सीन के लिए, चाहे वो साइंटिस्ट हो, चाहे वो रेगुलेटर हो जिन्हें जिन्होंने इसकी अनुमति दी, चाहे वो मेडिकल डिवाइस बनाने वाले हों जिन्होंने इसको लगाने के लिए सिरिंजेस बनाई, या इस वैक्सीन का निर्माण करने वाली जो दो तीन बहुत बड़ी वैक्सीन निर्माता कंपनियां हों और उनमें काम करने वाले उनके मैन्युफैक्चरिंग टेस्टिंग केमिस्ट या क्वालिटी एश्योरेंस केमिस्ट हों, मैं उन सभी को जो इस उसमें लगे रहे, ना दिन देखा ना रात देखी, जब लोग घरों में अंदर छिपे हुए थे और उस समय ये एक इतनी कार्य कर रहे थे, तो मैं फार्मासिस्टों को सभी को विश्व फार्मासिस्ट डे की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। अब विषय पर आता हूं। विषय आपने दिया गुरु शिष्य परंपरा। आज एक शिकायत आ रही है और लोग ये कहते हैं कि कोई भी हो, फार्मासिस्ट केवल अकेला नहीं, कि जो बच्चे पास करके आ रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं पढ़ाई करने के उपरांत, तो उनका जो एजुकेशन लेवल है, जो शिक्षा का स्तर है, जो उनको वांछित नॉलेज होनी चाहिए, उसमें कहीं ना कहीं कुछ कमी दिखाई दे रही है।
बिल्कुल सर।
और ये बात मैं ऐसे ही नहीं कह रहा, इसके लिए मैं एक आपको तथ्य बतलाता हूं। आज जितनी भी काउंसिल्स हैं, चाहे वो एडवोकेट एक्ट के अंदर रजिस्टर करने के लिए बार काउंसिल्स हो, जिस जिस राज्य की हो, या ऑल इंडिया बार काउंसिल हो, या डॉक्टर्स के लिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया हो, तो जो बाहर से पढ़ कर के आते हैं तो वह अपने डॉक्टर्स को जब लेते हैं यहाँ हिंदुस्तान में, उनको रजिस्टर करना रहता है, तो एंट्रेंस एग्जाम ले रहे हैं। उसे हम कहते हैं कि entry into the system before registering as a medical practitioner और as an advocate under advocate act. और नाउ अभी जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया है वह ये भी सोच रही है कि हम फार्मासिस्टों के लिए भी इस प्रकार के एक एग्जाम का प्रावधान रखें, ताकि जो पास करने के बाद बाहर आए छात्र हैं उनकी नॉलेज को हम एडजस्ट कर सकें, देख सकें कि उनको वह नॉलेज है या नहीं, कि वह एक फार्मासिस्ट के तौर पर कार्य करने में सक्षम है या नहीं है। तो इसके लिए कारण क्या है? कारण वही है, इसी कारण का निदान करने के लिए ही आज का विषय दिया गया, गुरु शिष्य परंपरा। गुरु शिष्य परंपरा में गुरु और शिष्य का क्या संबंध होता है, एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। जैसे ईंट के भट्टे पर कच्ची मिट्टी को गूंथ करके जब उन्हें खांचों में ढाला जाता है और खांचों से निकाल करके फिर भट्टे में उसको पकाया जाता है, तब वह एक मजबूत ईंट निकल करके हमारे सामने आती है कि हाँ, ये ईंट है जिससे अब बुलंद इमारतें बन सकेंगी। ठीक इसी प्रकार जब शिष्य किसी भी कॉलेज में, फार्मेसी कॉलेज में, डिप्लोमा में, बी फार्मा में, एम फार्म में, पीएचडी में, फार्म डी में या फार्मेसी से संबंधित किसी भी कोर्स में आवेदन करता है, आता है, तो उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है। अब पढ़ करके वहां से निकलता है, तो यदि हमारी शिक्षा व्यवस्था इतनी सुदृढ़ हो कि हम तय मान लें कि जो बच्चा एक फार्मासिस्ट पास करके निकला है उसके पास इतनी नॉलेज है, क्योंकि वह वहां से दो वर्ष या चार वर्ष जैसी भी उस कोर्स की अवधि है, उस अवधि में अपने गुरु के पास रहते हुए, अपने अध्यापकों के पास, शिक्षकों के पास रहते हुए उसने इतना ज्ञान अर्जित किया है कि अब वह समाज में जाकर के अपनी सेवाएं दे सकता है। उसमें चाहे वह डॉक्टर की पर्ची पढ़ते हुए दवाइयां देने का काम हो, जिसको हम डिस्पेंसिंग फार्मासिस्ट कहते हैं, हॉस्पिटल फार्मासिस्ट कहते हैं, या दवाइयां एक दवा की दुकान पर एज ए रिटेलर या होलसेलर, खुदरा या थोक औषधि विक्रय लाइसेंस दवा विभाग से लेने के उपरांत पुनः दवाइयां बांटने का काम करना हो, या उन्हीं दवाइयों को निर्माण करने वाली इकाइयों में, औषधि निर्माण इकाइयों में काम करना हो, या उन दवाइयों को बनाने के लिए जो भी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आर एन डी में है, उनके लिए काम करना हो, एनालिटिकल लेबोरेटरीज में काम करना हो, तो निकल करके आता है कि फार्मासिस्ट ने किसी भी स्थान पर बतौर फार्मासिस्ट यदि काम करना है तो वह या तो दवा के निर्माण में है, या उसके अनुसंधान में है, या निर्मित दवा का एक सप्लाई चेन सिस्टम को मेंटेन करते हुए थोक या खुदरा औषधि विक्रेता के रूप में काम करना है, तो वह औषधि कारक एक तरह से समझ लीजिए कि डॉक्टरों के हाथ में वह हथियार देता है जिससे वह बीमारी रूपी राक्षसों का वध करते हुए जितने भी रोगी हैं उनकी चिकित्सा भली भांति कर पाएं। तो हमारे फार्मासिस्ट बंधुओं का समाज में जो कार्य है वह अत्यंत महत्वपूर्ण है और समाज किसी भी तरह से इस कार्य को नकार नहीं सकता और फार्मासिस्टों ने अपनी अनथक सेवा से इसे कोरोना काल में सिद्ध भी किया है। लेकिन अब प्रश्न उठता है कि अब मिग पुराने हो गए, अभी उड़ते हैं तो गिर जाते हैं और उसके साथ-साथ अपने चालक का भी एक हम सोचते हैं कि पायलट जिसने इतनी मेहनत करते हुए, इतने वर्ष लगाते हुए, पूरा जीवन लगाते हुए ट्रेनिंग ली और इतने आवर्स का, फ्लाइंग आवर्स का उनको अनुभव हो गया और वह भी चला जाता है, कभी बच भी जाता है लेकिन अक्सर चले जाते हैं। तो वह दवाइयां यदि वह हथियार उत्तम गुणवत्ता के नहीं होंगे, उसका कारण कुछ भी रहे, रिसर्च हो, निर्माण में हो, बेचने में, भंडारण में कोई कमी रह जाए, या देते समय समझाने में कोई कमी रह जाए, या गलत दवा दे दी जाए, इन सभी से बचने के लिए उस फार्मासिस्ट के पास एडिक्वेट नॉलेज होना, एक अच्छा ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। तो फिर ये अच्छा ज्ञान कौन देगा? तो इसमें निकल कर के आता है कि गुरु के अतिरिक्त और कोई अन्य नहीं देगा। फिर हम भी जब गुरु हैं, आप लोग बैठे हैं दोनों, अंकुर जी भी बैठे हैं, संतोष जी भी बैठे हैं और अमित जी हम सभी को जोड़ते हैं।
नमस्कार सर।
तो मैं देखता हूँ कि गुरु शिष्य परंपरा में हमारा दायित्व ठीक वैसा बन जाता है जैसा ईंट के भट्टे का मैंने उदाहरण दिया। हम वो खांचे हैं जो एक सही आकार की ईंट का निर्माण करते हैं। हम वो भट्टी हैं। हमारी शिक्षा व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए एक भट्टी की तरह कि उन्हें उस आंच में तपा करके, पका करके ऐसा सुदृढ़ कर दें कि जब समाज में वह आए तो उन्हें दोबारा किसी परीक्षा की आवश्यकता ना पड़े और ये रहे कि हाँ, ये फला गुरु के पास यदि पढ़ करके शिष्य आया है तो कोई उसकी नॉलेज के ऊपर उंगली ना उठा सके, ये ना कह सके कि देखो इसे तो फार्मेसी आती नहीं, इसको तो फार्मेसी के स्पेलिंग भी पता नहीं है, या इसको तो वह ज्ञान नहीं है कि मैं इसको अपनी फैक्ट्री में रख लूं, या इसको तो इतना ज्ञान नहीं है कि वह डॉक्टर की पर्ची को पढ़ पाए, या इसको इतना ज्ञान नहीं है कि नई नई दवाइयों के निर्माण में कोई अनुसंधान कर पाए, आदि आदि। अब प्रश्न उठता है कि गुरु यदि वह खांचा है, गुरु यदि वह भट्टी है, कॉलेज के अंदर ऐसी व्यवस्था बने कि वह शिष्य उस व्यवस्था से पढ़ करके निकलने के उपरांत एक मजबूत एक फार्मासिस्ट जिसको पूरी नॉलेज हो ऐसा निकल करके आए, तभी हम कहेंगे कि हाँ अब गुरु शिष्य परंपरा का निर्वहन हुआ। शिष्यों का मैं कहूंगा कि जैसे जब बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं तो उनका मन तो एक कच्ची मिट्टी की तरह होता है। ये निर्भर करता है गुरु के ऊपर। जैसे कुम्हार कच्ची मिट्टी को लेता है, चाक पर चढ़ाता है, घड़ा बनाए, दिया बनाए, कोई बर्तन बनाए, कोई मूर्ति बनाए, जैसा मर्जी आकार दे दे, तो वो कच्ची मिट्टी चाक पर चढ़ा करके आकार देने का कार्य तो गुरु ने करना है, आचार्य ने करना है, शिक्षक ने करना है, जो पढ़ाने वाला लेक्चरर है, टीचर है, उसने करना है। तो यदि कहीं आज शिक्षा व्यवस्था में मेरे नए बनने वाले फार्मासिस्टों की नॉलेज में कोई कमी दिखाई देती है तो इसको अन्यथा ना लेना। उसका कारण हम केवल और केवल ये कहें कि बच्चे पढ़ते नहीं हैं, तो कहीं हम अपने ही दायित्व से भाग तो नहीं रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि बच्चे तो पढ़ते नहीं हैं, लेकिन क्या हम उन्हें उस भांति विषय को रुचिकर बनाते हुए पढ़ाने का काम भी कर सकते हैं या करते हैं। क्या ईंटों को बनाने वाला खांचा ठीक है, सही आकार का है? अगर खांचा ठीक आकार का है ना, तो उसमें ईंट बनाने के लिए जब कच्ची मिट्टी गूंधी हुई भरी जाएगी तो ईंट ठीक आकार की आएगी। अगर खांचा ठीक नहीं है तो ईंट टेढ़ी मेढ़ी आएगी, फिर उससे जो इमारत बनेगी वह मजबूत नहीं बन पाएगी। और मेरे राष्ट्र के इस विषय के जो एक बुलंद इमारत बनने का मैं स्वप्न देखता हूं, अर्थात फार्मेसी के फील्ड में यदि मैं कहूं तो मेरा देश फार्मेसी ऑफ इंडिया है। मेरा देश वैक्सीनेशन में वैक्सीनेटर, जो सबसे अधिक वैक्सीन बनाने वाला देश, जिसके पास इतनी बड़ी क्षमता सिद्ध की कोरोना काल में कि पूरे विश्व को वैक्सीन बना करके मेरे देश ने दी, तो मेरा देश तो वैक्सीन हब ऑफ वर्ल्ड भी है, फार्मेसी हब ऑफ वर्ल्ड भी है, अब क्वालिटी फार्मेसी भी बनने जा रहा है, और मेरा देश अब medical device hub of world भी बनने की ओर अग्रसर है। और जहां हम बैठे हैं हरियाणा में, वहां मेरे देश की 70% से अधिक मेडिकल डिवाइसेस बनती हैं। तो इस प्रकार से मेरा देश जब इतनी बड़ी एक बुलंद इमारत बनने की ओर अग्रसर है, तो तय रूप से गुरु शिष्य परंपरा का पालन करते हुए इसके निर्माण में प्रयोग होने वाली ईंटों, अर्थात इस क्षेत्र में काम करने वाले जो विद्यार्थी पास करके आएंगे, उन्हें पूरी नॉलेज देना, पूरा ज्ञान देना, ये एक गुरुतर कार्य, एक महत्वपूर्ण कार्य शिक्षकों के कंधों पर आन पड़ता है और शिक्षकों के लिए अत्यंत आवश्यक हो जाता है कि इसके लिए अपना पूरा जीवन झोंक दें। इससे लाभ क्या होगा, मैं आपको दो तीन बातें बतलाता हूं। गुरु अक्सर शिक्षक एक बात की शिकायत करते हैं कि गुरु गुड़ रह जाता है, चेले चीनी हो जाते हैं, पूछते नहीं। ऐसा नहीं। जब गुरु ज्ञान दे करके किसी शिष्य का निर्माण करता है, जहां भी चंद्रगुप्त का नाम आया वहां चाणक्य का नाम आया, क्योंकि चाणक्य का निर्माण चंद्रगुप्त का निर्माण चाणक्य ने किया था। और एक बार ऐसी स्थिति आई युद्ध के समय जब चाणक्य और चंद्रगुप्त दोनों का जीवन दाव पर लगा, तो चाणक्य ने कहा, चंद्रगुप्त आपके कंधों पर बहुत से कार्य हैं, मेरा जीवन जाने दीजिए, आप अपना बचाइए। हालांकि दोनों बचे उस युद्ध में, लेकिन जब उन्होंने कहा तो चंद्रगुप्त का जो उत्तर था वह शिक्षकों के लिए जान लेना अत्यंत आवश्यक है। उन्होंने कहा, चाणक्य रहेगा तो बहुत से चंद्रगुप्तों का निर्माण कर पाएगा, और यदि चाणक्य चला गया तो कोई अन्य चंद्रगुप्त नहीं बन पाएगा। शिक्षक बहुत से महत्वपूर्ण कार्य करने में सक्षम होने वाले शिष्यों का निर्माण कर सकता है। इसलिए हम गुरु, शिक्षक, टीचर, लेक्चरर, प्रोफेसर के महत्व को कमतर करके नहीं आंक सकते हैं। लेकिन ये खांचा ठीक हो तो उसके लिए मेरी एक आदत है, थोड़ा सा विषयांतर नहीं करूंगा, लेकिन उसी विषय पर कुछ अवश्य मैं दूंगा। मेरी एक आदत है कि समाज की प्रत्येक समस्या का समाधान, जब से सेवानिवृत्ति हुई पहले से भी मैं इस बात को कहता था कि वेद ज्ञान में समाज की समस्त समस्याओं का समाधान उपलब्ध है। तो मैं एक वेद मंत्र लेता हूं, ऋग्वेद का मंत्र, और बड़ी शीघ्रता से ये खांचा ठीक रहे, ये शिक्षक के, टीचर के, अध्यापक के, लेक्चरर के, प्रोफेसर के अंदर कैसे गुण वांछित होते हैं अपने शिष्य को तराश करके, निखार करके अप्रतिम बना देने के लिए, तो वह इस मंत्र के माध्यम से मैं स्पष्ट कर देता हूं और फिर उसके बाद मैं वाणी को विराम की ओर ले जाऊंगा। आ, पहले मंत्र, त्रिदिला अत्रिदिलासो अद्रयो श्रमणा अश्रिथिता अमृतव्यः अनातुरा अजरः स्थाम विष्णवः सुपीवसो अत्रिषिता अतृष्णजः। अर्थ क्या है? एक एक शब्द का अर्थ। त्रिदिला भेदक, अत्रिदिलास अभेद्य, अद्रयः आदरणीय, अश्रमणः अनथक श्रमशील परिश्रम करने वाला, अश्रिथिता अशिथिल कभी शिथिल ना होने वाला, अमृतव्यः मृत्यु के बंधन से रहित, अनातुरा अविकल, अजराह जरा रहित अर्थात जो बूढ़ा नहीं होता है, आयु जिस पर अपना प्रभाव नहीं दिखाती है, अम विष्णवः गतिशील, सुपीवसहा, सुस्पुष्ट, अतृषिता, तृष्णा रहित, लालच रहित, इच्छाओं रहित, अतृष्णजः निस्पृह स्था होवे। अर्थात शिक्षक के लगभग बारह गुण बतलाए गए, जो यदि मैं आत्म अवलोकन करता हूं तो प्रत्येक शिक्षक के अंदर ऐसे गुण वांछित किए वेद भगवान ने। आइए एक एक पंक्ति में एक एक गुण की चर्चा करते हुए फिर विषय को मैं समापन की ओर ले चलता हूं। त्रिदिला अर्थात भेदक, विषय पर पूरी पकड़, तह तक जाकर के संशय को दूर करने वाला, यानी कि बच्चा होता है ना, बच्चे से तो क्यों खत्म ही नहीं होता। जब माँ का भी थोड़ा सा बड़ा होता है, बोलना सीखता है, तो सबसे पहले तो माँ, माता पिता, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव। तो सबसे पहले तो माँ का ही सिर खाना शुरू करता है, ये क्यों, अच्छा फिर ये क्यों, अच्छा फिर ये क्यों, अच्छा फिर ये कैसे। लेकिन माँ भी जितना संभव होता है उसके सभी क्यों का, संशयों का निवारण करती है। लेकिन ये अंततः निवारण करने का दायित्व शिक्षक के ऊपर होता है। जिस विषय को हम पढ़ा रहे हैं उस विषय के संबंध में पूरी अप टू डेट जानकारी, क्योंकि विषय पर नई नई खोजें निरंतर आती हैं, तो शिक्षक जहां तक पढ़ाता है उसे पूरे जीवन विद्यार्थी भी बने रहना होता है, उस विषय पर निरंतर स्वाध्याय करते रहना होता है और स्वाध्याय में कभी प्रमाद नहीं करना चाहिए। जो स्वाध्याय में प्रमाद करेगा वह विषय पर पकड़ नहीं बना पाएगा, और जब विषय पर पकड़ नहीं बना पाएगा तो शिष्य के प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पाएगा। फिर शिष्य का अपने गुरु से, आचार्य से, टीचर से, लेक्चरर से, प्रोफेसर से विश्वास उठता चला जाएगा। आगे क्या है? अत्रिदिलासः अभेद्य बहुविज्ञ अकाट्य तर्क देने वाला शास्त्रार्थ महारथी। अर्थात आपकी तीस विद्यार्थियों की कक्षा है, चालीस की कक्षा है, या बाहर जाकर के जब आप खुले में एक लेक्चर देते हैं या कोई आप भाषण देते हैं, तो आपके पास ना जाने कितने प्रश्न आते हैं और उन सभी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आपके पास अकाट्य तर्क होने चाहिए। ये कुतर्क नहीं होने चाहिए, तर्क होने चाहिए। और अकाट्य तर्क तभी दे सकते हैं यदि आपके अंदर उस विषय के बारे में नवीनतम और प्राचीनतम हर प्रकार की पूर्ण जानकारी है, तभी आप शिष्यों के प्रश्नों के अकाट्य तर्कों द्वारा उत्तर दे सकते हैं। आगे आता है अग्रह्या, आदर के योग्य। यदि आपके अंदर इतना ज्ञान होगा तो अपने ज्ञान के कारण आप अपने शिष्यों से आदर प्राप्त करने के योग्य हो जाएँगे, क्योंकि आप जब नहीं आता है ना तो टीचर क्या करता है, क्लास में झल्ला जाता है, पीछे को प्रश्न नहीं पूछेगा, चुप, बस ऐसा ही डांट देता है। तो वो खीज, वो डांट स्वयं की कमजोरी को छिपाने के कारण होती है। लेकिन यदि मेरे अंदर समस्त ज्ञान है और मैं पढ़ाते समय शीतल ज्ञान की वृष्टि करता हूं तो शिष्यों के भी मन शांत रहते हैं और मैं भी अपने तर्कों के द्वारा उनके प्रश्नों के उत्तर देता हुआ उनका आदर और सम्मान प्राप्त करने का पात्र बन जाता हूं। जैसे पर्वत या मेघ ऊंचाई पर खड़े होते हैं, समाज या शिष्य परंपरा मुझे वह ऊंचाई प्रदान करती है। अश्रमण, अनथक परिश्रमी, श्रम या तप द्वारा रचित रित पर आश्रित शिक्षक, उपदेशक या टीचर, लेक्चरर, प्रोफेसर। स्वाध्याय में प्रमाद ना करें, मैंने पूर्व में कहा। और टीचर यदि, अध्यापक यदि अथक अनथक परिश्रमी नहीं होगा, थक करके बैठ जाएगा, तो वह अपने विषय का नवीनतम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएगा और अपने शिष्यों को नहीं दे पाएगा। इसलिए उसे अनथक परिश्रमी रहना है। जीवन भर पढ़ाने के लिए पढ़ना अत्यंत आवश्यक होता है। और जब भी कभी भी कोई भी, केवल शिक्षकों के लिए नहीं कह रहा हूं, टीचर्स के लिए नहीं कह रहा हूं, कभी भी कहीं भी कोई भी जब ये समझ लेता है कि मुझे तो अब सब कुछ आ गया, मुझे तो पूरा ज्ञान प्राप्त हो गया, तो समझ लीजिए अब उसने अपनी जो भी ऊंचाई पानी थी पाली है और अब उसका नीचे गिरना प्रारंभ होना तय हो चुका है। इसलिए अनथक परिश्रमी होना है, निरंतर स्वाध्यायशील रहना है और तभी आप एक अच्छे शिक्षक बन सकते हैं। अप्रिथिता, अशिथिलता, प्रमाद या आलस्य या सुस्ती नीचे गिराती है, जबकि चुस्ती, फुर्ती और मस्ती की प्रतिमूर्ति एक शिक्षक को होना चाहिए। जब हम अपने स्वाध्याय में सुस्ती करने लगते हैं, जो अगले दिन हमने पढ़ाना है, अरे कई साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते, अब क्या पढ़ना है, रात को देखा ही नहीं, ना किताब खोल करके, ना विषय के बारे में, ना जो अगले दिन पढ़ना है उस सब्जेक्ट को खोला ही नहीं, देखा ही नहीं, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रश्न पर हम फंस सकते हैं और अपना आदर खो सकते हैं और एक अध्यापक को चुस्ती फुर्ती और मस्ती की प्रतिमूर्ति होना चाहिए। अमृतव्य मृत्यु के बंधनों से मुक्त होना चाहिए। क्यों कह रहा हूं, एक पंक्ति में समझा देता हूं। देखिए, मृत्यु जीवन की होती है, जन्म की मृत्यु होती है, जीवन की मृत्यु नहीं होती है। एक अध्यापक जो एक अच्छा अध्यापक रहा, वह अपने शिष्यों के माध्यम से समाज में वर्षों वर्षों तक जीवित रहता है। और यदि शिक्षक ने कोई भी एक अच्छा अनुसंधान करवाया, हम गुरु हरकिशन सिंह जी को कैसे भूल सकते हैं, पंजाब विश्वविद्यालय के चंडोलियम आयोडाइड, उनकी जो एक खोज थी उसको कैसे भूल सकते हैं। क्यों नहीं हर टीचर ही कहता कि मुझे एक नई खोज, एक नया अनुसंधान अपने शिष्यों के माध्यम से करना ही करना है और करवाना ही करवाना है। तो जब तक वह दवा रहेगी, वह अनुसंधान रहेगा, वह मॉलिक्यूल रहेगा, वह निर्माण की नई एक विधि रहेगी या एक किसी भी दवा को देने का एक नया तरीका रहेगा, तब तक उसको खोजे जाने वाले का नाम रहेगा। जैसे वैक्सीन निर्माताओं का नाम और भारत का नाम और उन वैक्सीन को बनवाने वाले और उन्हें सबको प्रोत्साहित करने वाले प्रधानमंत्री मोदी का नाम सदा सर्वदा के लिए रहने वाला है। तो जब नाम सदा के लिए रहेगा तो अमर हो जाएंगे, अमर हो जाएंगे तो मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाएंगे। अनातुरा अर्थात अविकल, धीर, धैर्यवान और आतुरता रहित होना चाहिए। बोल करके भागने, या मैं यह एक कड़वी बात कह दूं यदि अनुमति हो, हमारे अंदर जब हम उपदेश देते हैं या शिक्षक होते हैं, टीचर्स होते हैं, तो एक अवगुण आता है।
जी सर।
सबसे पहले वह अवगुण आता है कि हम ट्यूशन फीस ले लें, हम्म, ट्यूशन पढ़ा दें कक्षा में तो क्या ही करेंगे, जब बच्चे घर पर या इधर-उधर पढ़ने के लिए आएंगे तो उस ट्यूशन में की मैं एक्स्ट्रा फीस लेंगे जो कि मेरी मासिक तनख्वाह से अलग होगी। तो वह अनातुरा की श्रेणी में होते हैं। हमें ऐसा कदापि नहीं करना है और मुझे अपने शिष्यों को ज्ञान देने में कभी संकोच नहीं करना है। फिर शिष्य अपनी गुरु परंपरा में स्वयं देंगे, आपको मांगने की भी आवश्यकता नहीं है, कहने की भी आवश्यकता नहीं है, ये तय जान मान लीजिए। अजराह, जरा या बूढ़ेपन से रहित, शिव संकल्पों वाला, कार्यशील और जिसकी वाणी में ओज हो, जीवन में ताजगी और प्रेरक शब्द और प्रसंगे प्रसंग या बातें बताता हुआ विषय को पढ़ाए। विषय में यदि हम कोई कहानियां जोड़ देते हैं तो विषय बड़ा रुचिकर हो जाता है और शिष्यों को समझ में भी बहुत जल्दी और तेजी से आता है।
अम विष्णवः, गतिशील हो, स्वाध्याय करने वाला हो, सत्संग करने वाला हो। क्या हम टीचर्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं? एक विषय के 10 20 50 टीचर्स का कोई ग्रुप बना हुआ है जो उस विषय पर निरंतर आपस में बात करके नई नई खोजों पर चर्चा करते हो और अपना, अपने ज्ञान का आपस में एक दूसरे से आदान प्रदान करते हो। ऐसा यदि करते हैं तो तय रूप से हम अम विष्णवः अर्थात शिक्षक के इस गुण से परिपूर्ण हैं। सुपीवसः, मुझे यम नियम आसन प्राणायाम धारणा ध्यान से शरीर और अंतःकरण को बलवान रखना है। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का निवास होता है। यदि शिक्षक रोगी है, उसे खांसी की बीमारी है, वो बोल ही नहीं सकता, कक्षा में कितनी देर पढ़ाएगा, आधा घंटा पढ़ाने में उसकी सांस फूल जाती है, तो वह पढ़ा नहीं पाता। यदि कोई अन्य बीमारी है, कमजोरी है, खड़े नहीं हो सकता है, उसको बैठना पड़ता है, कुर्सी पर निढाल होकर के बैठ जाता है, तो वह अच्छा शिक्षक नहीं बन पाता है। इसीलिए शिक्षक को जहां अपने ज्ञान का ध्यान रखना है, जहां उसे अन्य गुणों का ध्यान रखना है, तो उसे अपने शरीर का जो एक साधन है, वाहक है, उसके समस्त कार्यों को करने का उसका भी ध्यान रखना है। अतृषिता, तृष्णा से रहित, मुझे लालच नहीं करना। तृष्णा और लिप्सा से असंतोष पैदा होता है। और जीवन में जो सबसे बड़ा धन है ना, वो संतोष धन है। धन जितना भी आ जाए हम उसे धापते नहीं है, यानी कि उससे हमारी उदर पूर्ति नहीं होती है। और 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 की इच्छा लगातार बढ़ती चली जाती है और इच्छाएं सुरसा के मुख की तरह बड़ी होती चली जाती हैं। लेकिन जब हम वीर हनुमान की तरह उन्हें छोटा कर लेते हैं तो उन बढ़ती हुई इच्छाओं के मुख के बीच में से होकर के ही निकल जाते हैं। अर्थात संतोष धन सबसे बड़ा, उससे बड़ा न कोई। खानी तो दो रोटियां ही हैं, उससे फालतू का तो बेकार ही पड़े रहने वाला है। मैंने पूरा जीवन जब अपना राज्य औषधि नियंत्रक के पद पर काम किया तो मैं लेखन का कार्य भी करता रहा, वेदवाणी के प्रचार प्रसार का भी काम करता रहा, अपना ड्रग एक्ट का जो नई कमेटी बनी, नया ड्रग एक्ट लिखने की, उसमें भी मैं मेंबर रहा। और आखिरी के तीन चार महीनों में पूरी पूरी रात जाग करके बारह बजे तक तो मीटिंग ही चलती थी, फिर उसके मिनट्स बनाने हैं। आठ बजे से शुरू होकर के ग्यारह और बारह बजे तक रोजाना मीटिंग रहती थी। मैं चाहता तो बड़ी आसानी से कि भाई मुझे तो सेवानिवृत्त होना है, मुझे क्या करना है, मुझे क्यों फंसा रहे हो, लेकिन नहीं, ठीक है, कर सकते हैं तो करेंगे ना। अब गाड़ी ली है, उसको जितना चला सकते हैं तो चलाएंगे ना। ये शरीर मिला है तो इसका जितना अधिकतम प्रयोग कर सकते हैं तो करेंगे ना। ऐसा यदि हम करते हैं और धन की लिप्सा में नहीं पड़ते हैं और संतोष धन को अपना लेते हैं तो तय जान मान लीजिए संतोष धन आते ही संतुष्टि आ जाती है और संतुष्टि आते ही सुख मिल जाता है, क्योंकि मैं फिर पीछे भागता नहीं हूं। जो मुझे मिलना है मेरे पुरुषार्थ से स्वयं प्राप्त हो जाता है। वैसे भी कर्मण्यवाधिकारस्ते, कर्म करना मेरा अधिकार क्षेत्र है, लेकिन फल देना मा फलेषु कदाचन, वह ईश्वर का अधिकार क्षेत्र है। हम उल्टा करते हैं अपने जीवन में। एक शिक्षक को कर्म करना चाहिए और कर्म करते हुए अपने अधिकार का पालन करना चाहिए। फल की हम चिंता करने लगते हैं जो कि ईश्वर का अधिकार क्षेत्र है। फल की चिंता तो ईश्वर पर छोड़ देनी चाहिए, वह निश्चित रूप से न्याय करता है। अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम के अंतर्गत मेरे समस्त कर्मों के फल मुझे अवश्य प्रदान करते हैं, इसलिए मुझे तृष्णा, लिप्सा, लालच, मोह करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे संतोष धन मन में प्राप्त कर लेना चाहिए। पीछे नहीं भागूंगा तो लोग मेरे पीछे भागेंगे। यदि मैं ही लोगों के पीछे भागता रहूंगा तो मेरे पीछे आने वाला कोई नहीं है। इसलिए खुद को कर बुलंद इतना कि खुदा तुमसे ये पूछे, बता तेरी रजा क्या है। शिक्षक यदि अपने ज्ञान से खुद को इतना समृद्ध कर लेगा तो उसे अपने शिष्यों के पीछे भागने की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी। अपितु शिष्य उसके ज्ञान के कारण, उसकी नॉलेज के कारण पूरा जीवन आपसे टच में रहते हुए, कांटेक्ट में रहते हुए, संपर्क में रहते हुए आपसे पूछते रहेंगे। अतृषिता बन जाइए। अतृष्णजः निस्पृहता, समान भावना, प्रेम व्यवहार, अनासक्त भाव, निष्पक्ष, न्यायशील, द्वेष रहित, करुणा और दया से भरपूर होकर के आनंद के भोक्ता बनते हुए हम आनंद का पान करवाएं। अर्थात कक्षा में सभी शिष्यों को मैं एक समान दृष्टि से देखूं। यदि कोई किसी अधिकारी का बेटा है तो उसको तो ठीक है, आराम से काम करके आ ना आ, पढ़ ना पढ़, दो चार प्रश्न जो आने वाले हैं परीक्षा में वो पहले बतला दिए, ठीक है इसके पिता मेरे काम आएंगे, मैं इस बच्चे के काम आ रहा हूं। ऐसी भावना कभी शिक्षक को मन में नहीं रखनी चाहिए। गरीब हो अमीर हो, शिष्य किसी भी राजा का पुत्र हो, किसी भी रंक का पुत्र हो, जब आपके पास पढ़ने आ गया, कक्षा में बराबर के भाव से बैठेगा और आपको उसी भाव से उसको रखना चाहिए। ये बारह गुण हम शिक्षकों के अंदर अवश्यमेव होने चाहिए ताकि हम अपने शिष्यों का निर्माण कर सकें और शिष्य अपने विषय में प्रवीण होते हुए उस बुलंद इमारत का हिस्सा बन सकें जहाँ देश मेरा पहुँचना चाहता है, विश्व का सिरमौर बनना चाहता है। और फार्मेसी के संदर्भ में फार्म, फार्मेसी ऑफ़ वर्ल्ड बन जाएँ, वैक्सीनेशन हब ऑफ़ वर्ल्ड बन जाएँ, medical device hub of world बन जाएँ, रिसर्च में सबसे आगे निकल जाएँ, सीआरओज हमारे यहाँ अधिक से अधिक आए। हम फार्मेसी की बात आए तो केवल और केवल मेरे देश की बात आए। इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम। धन्यवाद। ओम इति शम। पुनः आप सभी को विश्व भेषज्ञ दिवस या pharmacist day, world pharmacist day की हार्दिक शुभकामनाएँ। आभार सभी आयोजकों को, खासतौर पर अमित झा जी को, दोनों डॉक्टर संतोष जी, अंकुर अग्रवाल जी, जो मेरे एक अनवरत निरंतर चलते इस भाषण को सुनते रहे।
जी।
मुझे नहीं मालूम कहीं बोर ना हो रहे हो कि भाई इतनी देर तक आप बोले। धन्यवाद।
धन्यवाद सर। निश्चित तौर पर सर, जो आपने आज इस टॉपिक पर सभी छात्रों को जो मार्गदर्शन दिया है, वो यूट्यूब के चैनल से जो देखकर मार्गदर्शित होंगे और अपने अपने टीचरों का सम्मान करेंगे। आपके वक्तव्य से मुझे सार यही निकल के आता है कि जो व्यक्ति हमें जीवन का सार बत, बात बताता है, वो व्यक्ति कोई और नहीं, हमारा गुरु ही कहलाता है।
जी।
और एक गुरु अपने शिष्य को केवल सफलता का मार्ग ही नहीं दिखाता, केवल लेकिन उस मार्ग पर शिष्य को अकेला चलना होता है। जब कोई शिष्य अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाता है, तब सबसे ज़्यादा खुश केवल उसका गुरु ही होता है। जिस व्यक्ति को एक अच्छा गुरु प्राप्त हो जाता है, उस व्यक्ति का भविष्य साकार होना लगभग तय हो जाता है। जैसा कि आपने वेद मंत्रों से इस गुरु की परिभाषा को परिभाषित किया है, वो निश्चित तौर पर पूरा भावार्थ था, जो एक साइंटिफिक वे में, एक सांस्कृतिक वे में और इस पूरे टॉपिक को पूरा करता है और आपकी बात को भी पूरा करता है। तो मैं कहना चाहूँगा, जो गुरु बच्चों को अच्छी तरह से शिक्षित करते हैं, वे जन्म देने वालों से भी अधिक सम्मान के पात्र होते हैं।
जी।
ऐसे गुरुजन की वाणी पाकर हम और हमारा PHARMA LOK का मंच कृतज्ञ है। और मैं आपका हार्दिक हार्दिक, मैं Ankur Agarwal, team PHARMA LOK and moderator, आपका बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन के साथ साथ धन्यवाद करता हूँ कि आपने अपने अमूल्य समय में से हमें एक एक छोटी सी समय की जो अनुभूति कराई है और एक शिक्षक होने का एहसास दिलाया है, और तो बहुत ही बहुत धन्यवाद। और मैं पूरी टीम PHARMA LOK coordinator Amit Jha sir की तरफ से भी आपको साधुवाद धन्यवाद करता हूँ, जो हमारे एक बुलावे पर आप हमेशा अवेलेबल रहते हैं। मैं आपसे चाहूँगा सर कि कुछ दो लाइन आज आप एक एक मिनट के लिए कह सकें कि हमारे PHARMA LOK मंच के लिए और फार्मासिस्ट दिवस के लिए सर।
PHARMA LOK मंच को मैं शुभकामनाएं, बधाई और विश्व फार्मासिस्ट डे को मनाने के लिए हम सभी को इकट्ठा करके इतना अनथक प्रयास करने के लिए साधुवाद देता हूं और बातों को मैं दोहराऊंगा नहीं और इसी साधुवाद के साथ एक ही निवेदन करता हूं कि चूंकि PHARMA LOK कहीं ना कहीं पुस्तकों के प्रकाशन से जुड़ा है, तो शिक्षा के साथ एक संस्कार देने का काम यदि हम करेंगे तो शिक्षा सभी के लिए उपयोगी हो पाएगी। एक फार्मासिस्ट है जो बहुत अच्छा ज्ञान है उसे, लेकिन संस्कार नहीं है तो वह ज्ञान का दुरुपयोग कर सकता है। मैं आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, धन्यवाद।
धन्यवाद सर। जय हिंद, जय फार्मेसी।